इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Niftas 50 Tablet एक एंटीबायोटिक है जो बैक्टीरिया से लड़ता है। इस दवा का उपयोग मूत्रमार्ग के इन्फेक्शन के इलाज या रोकथाम के लिए किया जाता है। यह ऐसी बीमारी फैलाने वाले बैक्टीरिया को मारकर काम करता है, लेकिन यह वायरल इन्फेक्शन का इलाज नहीं करेगा। Niftas 50 Tablet को डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार लिया जाना चाहिए। आप मिचली आना से बचने के लिए इसे खाने के साथ ले जा सकते हैं, जो एक सामान्य साइड इफ़ेक्ट है। सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए हर दिन एक ही समय पर इस दवा को लेना बेहतर है और जब तक आपको बताया गया है तब तक आपको यह दवा लेते रहनी चाहिए, चाहे आपके लक्षण जल्दी ही ठीक हो जाएं। अगर आप इसे समय से बहुत पहले लेना बंद करते हैं तो इन्फेक्शन वापस आ सकता है या बिगड़ सकता है। कुछ लोगों में मिचली आना, उल्टी और डायरिया यानी कि दस्त जैसे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। ये साइड इफ़ेक्ट आमतौर पर अस्थायी होते हैं और इलाज के दौरान दूर हो जाते हैं जब आपका शरीर दवा के अनुसार एडजस्ट हो जाता है। अगर ये साइड इफ़ेक्ट आपको परेशान करते हैं या नहीं जाते हैं तो डॉक्टर से परामर्श करें। यह दवा आपके यूरिन को गहरे पीले या भूरे रंग में बदल सकती है, लेकिन यह सामान्य बात है और चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप गर्भवती हैं, स्तनपान करवा रही हैं, लिवर, किडनी या हृदय की किसी समस्या से पीड़ित हैं या आपको किसी एंटीबायोटिक दवा से एलर्जी है तो इस दवा से इलाज शुरू करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को इस बारे में बताना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।